नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि भारत के पहले लोकसभा चुनाव की कहानी, India's first Lok Sabha election. क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि हमारे देश में ये पहली बार हो रहा था कि हमारे देश में कोई चुनाव होने वाला था, स्वतंत्र देश के अंदर चुनाव होने वाला था। इसको कैसे कराया गया, इनके सामने क्या-क्या चुनौतियाँ आई और कई जो ऐसे दिग्गज थे जिनमें हमें लग रहा था कि ये जीत कर आने वाले, लेकिन उनकी हार हुई और जहां पर एक्सेप्टेड था कि ये विन होंगे, भाई ऑब्वियसली वो तो जीत कर ही आए हैं। खैर, इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपको जानने को मिलेगी कि पहले लोकसभा चुनाव भारत के अंदर कैसे करवाए गए। देखिए कितनी बड़ी बात हो जाती है कि हमारे सामने हमें कोई पहली बार ऐसा टास्क दे दिया जाता है कि आपको ये चीज़ करवानी है, जबकि हमें कोई अनुभव नहीं है और हम किसी ऐसे देश से सीख भी नहीं सकते थे, हमारे सामने कोई ऐसा देश भी नहीं था जिससे हम सीखें। लेकिन बावजूद इसके कि हमारे देश में पहले लोकसभा चुनाव होते हैं और बहुत अच्छे से ये सब चीज़ें करवाई जाती हैं। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आपको लोग बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, 1951 से लेके 1952, मतलब कि ये एक साल का पीरियड नहीं है। स्टार्ट 1951 में हुए थे, खत्म 1952 में हुए इलेक्शन। चार महीने लगे थे भारत में पहले लोकसभा चुनाव को कराने के लिए। ये जो प्रक्रिया स्टार्ट हुई थी 1951 में, खत्म होती है 1952 के अंदर। तब लिखा जाता है 1951-52 के जो चुनाव है, पहली जो लोकसभा इलेक्शन का जो चुनाव आप टाइम देखते हैं वो यही पीरियड आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जब हमारे देश में स्वतंत्र देश के अंदर पहले लोकसभा चुनाव होने थे तो उस वक्त हमें देखने को मिला कि देश के अंदर 489 लोकसभा जो एक समझिए कि कॉन्स्टिट्यूंसी की, यानी कि इतने अरे चल रहा है ना, एक मिनट, इसको भी हार्ट अटैक आ जाता है यार कभी कभी बीच बीच में चलता चलता भी। ओके, 489 लोकसभा और 3283 राज्य विधानसभा सीटों के लिए वोट डाले गए। तो एक चीज समझ लीजिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, जब पहली बार हमारे देश के अंदर चुनाव होने तो, तो उस वक्त जो एक प्रक्रिया चलती थी, वन नेशन वन इलेक्शन, ये प्रक्रिया चलती थी। अब जैसे आप देखते हैं ना कि अभी हाल ही में जो मोदी गवर्नमेंट है वो ये बार बार बोलती है कि हम एक चुनाव लाना चाहते हैं, बार बार कोई खर्चा नहीं लाना चाहते देश के अंदर, तो एक साथ लोकसभा और राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं के जो चुनाव है वो एक साथ हो जाएं। तो यहाँ पर पहले स्टार्टिंग में चीज़ें चलती थी, बाद में धीरे धीरे जाकर ये सब चीज़ें बदली। खैर, वो हमारी इस वीडियो का टॉपिक नहीं है, लेकिन हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। अरे यार ये फिर अटक गया यार, कमाल है। ओके, तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि ये जो फर्स्ट लोकसभा चुनाव थे उस वक्त क्या-क्या समस्याएं हमारे सामने आई, देश के सामने क्या-क्या समस्याएं आई। वहाँ पर जो पहले लोग यहाँ पर Chief Election Commission जो हमारे देश के बने थे उनके सामने क्या-क्या चुनाव, चुनाव कराते वक्त जो समस्याएं उनके, उन्होंने जो अपनी बातें लिखी किताबों के द्वारा या फिर उस वक्त जो कही, उन सब चीज़ों को भी हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे।
यहाँ पर हम देख लेते हैं India's first Lok Sabha election 68 phases के अंदर चुनाव करवाए गए थे, चार महीने लग गए थे। यहाँ पर 25 अक्टूबर से चुनाव स्टार्ट हुए थे 1951 से फरवरी 21 1952 में ये चुनाव खत्म हुए थे। फर्स्ट फेज जो है स्टार्टिंग में करवाया गया था हिमाचल प्रदेश के चीनी और पांगी में। ये इसलिए हुआ था क्योंकि सर्दियां स्टार्ट हो चुकी थी और बर्फ़ यहाँ पर गिर रही थी। बर्फ़ गिरने के कारण यहाँ पर रास्ता कट ना हो जाए, यहाँ पर इलेक्शन करवाने में दिक्कत ना आ जाए, इसलिए सबसे पहले यहीं इलेक्शन करवा लिए गए थे। और सबसे लास्ट में जो इलेक्शन खत्म हुए थे वो उत्तर प्रदेश में जाकर खत्म हुए। इसके अलावा हमारे देश के अंदर जो फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन हुए थे 489 के अंदर 17.3 करोड़ लोगों ने इसके अंदर वोट डाले हैं। कांग्रेस को 364 सीट मिली, सीपीआई को 16 मिली, सोशलिस्ट पार्टी को 12 मिली। यहाँ पर कुछ चीज़ें भी हमें देखनी है कि यहाँ पर कुछ और अन्य पार्टियों ने भी इनको साथ दे रखा था। 21 उस वक्त जो एज थी वोट डालने की वो 21 साल थी। 18 साल की जो एज है वो 1988 के अंदर, जो हमारे देश में हम कहते हैं ना कि उन्नीस द कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट 1988 जो ये 61 यानी इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था, उस वक्त जो एज थी वो 21 से घटाकर 18 कर दी गई थी, लेकिन स्टार्टिंग में जो थी 21 साल ही थी। अब यहाँ पर ये आप मैप देखेंगे ना तो इसमें समझ जाएंगे जो ये बॉक्सेस यहाँ पर इस कलर के आपको दिखाई देंगे ना, ब्लू कलर के, लाइट ब्लू कलर समझ लीजिए इसको। तो यहाँ पर ये जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस है, तो इतनी सीटों के ऊपर ये निकल कर आई थी। बाकी और भी पार्टीज थी, ये आपके सामने नाम रखे हुए हैं, आप इसको जूम करके देख लीजिए या फिर बाद में आप इसको पीडीएफ जब डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर भी इसको अच्छे से आप इसको देख सकते हैं। तो ये सब चीज़ें बता दी हैं। देखिए अब 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो पार्ट्स के अंदर राज्य डिवाइडेड थे, ए बी सी डी करके पार्ट थे। बाद में जो है बाद में राज्य बनाए गए, ये पार्ट खत्म कर दिए गए थे, लेकिन स्टार्टिंग में हमारे देश के अंदर पार्ट्स में डिवाइडेड किया गया था। क्लियर। अब Jawaharlal Nehru, Jawaharlal Nehru के नेतृत्व वाली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अलावा जो दौड़ में शामिल थे, सोशलिस्ट पार्टी भी शामिल थी, जिसके नेताओं में जयप्रकाश नारायण जो थे वो आते हैं, जे बी कृपलानी की जो किसान मजदूर प्रजा पार्टी ये शामिल थी, के एम पी पी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी सी पी आई, अखिल भारतीय जनसंघ, ये देखिए अखिल भारतीय जनसंघ जिसको हम यहाँ पर अखिल भारतीय, ये देखिए बी जे एस जो बाद में जाकर क्या बनी है, बीजेपी बनी है। पहले बीजेपी हुआ करती थी, उसका नाम क्या हुआ करता था, बीजेएस हुआ करती थी। हिंदू महासभा एचएमएस हुआ करती थी, हिंदू महासभा जिसके अंदर आपको पता होगा वीर सावरकर जी जो थे इसके मेंबर थे, इसके अध्यक्ष थे हिंदू महासभा के। इनके अलावा करपात्री महाराजा की अखिल भारतीय राम राज्य परिषद हुआ करती थी और त्रिदिबी चौधरी की रिवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी, ये भी पार्टी यहाँ पर हुआ करती थी। बहुत सारी पार्टी, जैसे मैंने आप लोगों को ये मैप दिखाया, यहाँ पर इतनी सारी पार्टी शामिल थी इलेक्शन के टाइम में। यहाँ पर इलेक्शन लड़ने के लिए इतनी सारी पार्टीज ने अपने कैंडिडेट खड़े किए हुए थे। अब आ जाते हैं आप।
कि चुनाव का एक यहाँ पर एक बुक आती है हमारे सामने, इंडिया आफ्टर गांधी। ये रामचंद्र गुहा की जो बुक है, इन्होंने अपनी इस बुक में लिखा था कि जो इलेक्शन है वो एक तरीके से फेथ, विश्वास का कार्य करते हैं। विश्वास का कैसे कार्य करते हैं? क्योंकि हम अपने लिए चुन रहे हैं ऐसे इंसान को जो हमारे ऊपर राज करेगा या हमारे लिए पॉलिसीज बनाएगा। यहाँ पर ऐसा नहीं था कि कोई नॉमिनेटेड होकर आ रहा था, एक तरीके से यहाँ पर प्रजा को ये यकीन दिलाया जा रहा था कि अब आपका ही शासन है, आप ही सर्वोपरि हैं यहाँ पर। ये बात लिखी थी इन्होंने अपनी book India after Gandhi the history of the world largest democracy 2007 के अंदर ये बुक आई। यहाँ पर 21 वर्ष और उससे अधिक आयु के जो थे 17.6 मिलियन, देखिए अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा 17.3, अब आप देख रहे हो 17.6, ये थोड़ा बहुत आंकड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। मतदान की जो 1989 के अंदर जो थी वो 18 साल कर दी गई थी। लगभग उस वक्त 82% अशिक्षित थे, यानी फर्स्ट इलेक्शन की बात हो रही है। और जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उस वक्त किसी को अनुसरण यानी फॉलो करने के लिए कोई ऐसी ज़्यादा मिसाल हुआ नहीं करती थी। उस समय बहुत कम ऐसे देश थे जहाँ पर एक अडल्ट फ्रेंचाइजी के तौर पर वोट मतलब वोटिंग होती हो। मतलब कि यूएस के अंदर उदाहरण के तौर पर हम बात करें जहां पर अधिकार दिया गया था सभी वयस्क नागरिकों को वोट डालने का अधिकार दिया गया था, 1965 में दिया गया। आप सोचिए दो शताब्दी यानी कि 200 साल तक अंग्रेजों के एक तरीके से गुलाम रहने के बाद, जैसे ही गुलामी खत्म होती है उसके जस्ट चार साल बाद ही भारत ने अपना खुद का रास्ता पकड़ लिया था। 1947 में आज़ाद हुए, इसके जस्ट फोर ईयर आफ्टर 1951 हमने इलेक्शन करवा लिए थे हमारे देश में, हमने चुन लिया था कि हम कैसे चलने वाले हैं। तो ये काफ़ी बहुत बहुत ही बड़ी बात हो जाती है उस वक्त के लिए। अब सी ई सी आई यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के सामने क्या-क्या चुनौतियां आई थी। देखिए भारत के जो चुनाव आयोग का कार्यालय जो है 25 जनवरी 1950 को स्थापित किया गया था और उस वक्त के जो सिविल सर्विसेज के अधिकारी हुआ करते थे और पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्य सचिव हुआ करते थे Sukumar Sen, 21 मार्च 1950 को मुख्य चुनाव आयुक्त यानी Chief Election Commissioner उनको बनाया जाता है। उस वर्ष यानी 19 अप्रैल को भारत के चुनाव कानून जनप्रतिनिधित्व अधिनियम को प्रस्ताव को पारित किया गया था और प्रधानमंत्री नेहरू जी ने संसद को बताया कि उन्नीस सौ इक्यावन के वसंत के अंदर चुनाव होंगे। लेकिन न तो सरकार तैयार थी न ही लोग इस तरीके के अभ्यास के लिए तैयार थे। लोगों को नहीं पता था कि वोट कैसे डालने हैं। ऑब्वियसली सोचिए उस वक्त कितनी चीज़ें नहीं होनी थी, भाई वोट डलवाएं तो कैसे डलवाएं। उस वक्त बैलेट पेपर यूज़ हुआ करता था। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये सोचना कि भी कैसे बैलेट पेपर डिज़ाइन करना है, कैसे उस बॉक्स के अंदर डलाना है, कैसे लोग पहचानेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ आ रही थी वहाँ पर शिक्षित लोग कम थे। शिक्षित लोग कम होने के कारण भाई वो कैसे पहचानेंगे किस कैंडिडेट को चुनना है। तो ये एक बहुत बड़ा एक चैलेंज हम कह सकते हैं कि उस वक्त सामने था चीफ इलेक्शन कमीशन के सामने, सरकार जो उस वक्त बनने वाली थी उनके सामने ये चीज़ें सामने आ रही थी। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। हम सोच लें कि उन्नीस सौ इक्यावन बावन के इलेक्शन ऐसे हो गए, नहीं भाई ये ऐसे नहीं हुए। ये एक तरीके से समझिए बेस तैयार किया गया था। आज की टाइम में जो हम इलेक्शन करवा रहे हैं हमारे देश के अंदर बहुत बड़ी संख्या के अंदर मतदाता मौजूद हैं। हम वर्ल्ड की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी कहे जाते हैं, वो इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि उस वक्त हमने बहुत अच्छे से इलेक्शन करवा लिए थे। अब यहाँ पर आप सामने देखेंगे कि ये मैंने आपको ओके, ये 1947 के बाद जैसे ही इलेक्शन उस वक्त जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो एक मिनट ये चल रहा, हाँ, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो आज़ाद होने के बाद जैसे ही राज्य बनकर आए, देखिए स्टार्टिंग में क्या थे हमारे सामने 1951 के बाद वो ए बी सी डी करके चार मतलब पार्ट्स के अंदर हमारे देश को एक तरीके से राज्यों के अंदर बंटवारा किया हुआ था। कोई पर्टिकुलर राज्य वहां पर ऐसे डिवाइडेड नहीं था 1947 के बाद है, लेकिन 1947 के बाद जैसे राज्यों के अंदर चेंज हुआ, ये सब चीज़ें आपके सामने हो रही हैं। ये जस्ट इन्फॉर्मेशन के मैंने आप लोगों के लिए डाल दी हैं। अब आते हैं हम यहाँ पर गुहा जो एक अपनी बुक के अंदर क्या लिखते हैं, देखिए सी ई सी सेन ने चुनाव कराने के लिए जो एक तरीके से जो नेहरू जी की जो जल्दबाजी है उसको लेकर काफ़ी चिंता दिखाई थी। ये बात अपनी बुक में लिखते हैं वो जो रामचंद्र गुहा जी हैं वो अपनी बुक में इस बात को लिखते हैं। उन्होंने लिखा कि किसी भी राज्य अधिकारी या निश्चित रूप से किसी भी भारतीय अधिकारी के सामने इतना शानदार काम नहीं रखा गया था। शानदार काम क्या था भाई, इलेक्शन करवाने हैं। चुनौतियां काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से आप समझिए अनोखी थी। न केवल मतदाता जो क्षेत्र था वो मिलियंस के अंदर मतलब 10 लाख वर्ग मील के क्षेत्र से भी अधिक फैला हुआ था, बल्कि एक अजीबो गरीब समस्या भी हमारे सामने थी, सामाजिक समस्या जैसे हम कहेंगे। गुहा ने लिखा कि उत्तरी भारत के अंदर कई महिलाएं खुद को कह रही थी कि वो एक ही माँ है या बी की पत्नी है, उसके रूप में अपने आप को रजिस्टर कराना चाहती थी, लेकिन अपने नाम से नहीं किसी और नाम से करवा रही थी। इस बात को लेकर जो Chief Election Commissioner Sukumar Sen ji थे वो बहुत ज़्यादा नाराज हो गए थे और उन्होंने फटकार भी लगाई थी। उन्होंने कहा कि अपने अधिकारियों को महिलाओं के नाम डालकर सही से सूची बनाई जाए। तो अंततः देश भर में जम्मू कश्मीर को उस वक्त छोड़ा गया था। 17.32 करोड़ मतदाता जो है वो रजिस्टर हुए, जिसमें 45% जो थी वो महिलाएं थी। तो स्टार्टिंग में हमारे देश में लगभग 17 या 17.5 करोड़ के आसपास जो है वो मतदाता हुए थे और उनसे वोटिंग करवाई गई थी। रंग बिरंगी मत पेटियां यानी कलरफुल बैलेट बॉक्स यूज किए गए थे। देखिए 1.96 लाख बूथ वालों में लगभग 1.32 लाख मतदाता मतदान केंद्र बनाए गए। 3.38 लाख पुलिस कर्म पुलिसकर्मियों की वहां पर चुनाव में ड्यूटी लगाई गई थी। पहला मॉक पोलिंग ड्रिल, मॉक एक तरीके से भैया हम कैसे करवाएंगे ये चीजें, एक मॉक हुआ था 5 अगस्त 1951 के उदयपुर में आयोजित किया गया था। एक दर्जन से अधिक जो निर्माता थे, जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर थे, उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था 19 लाख स्टील की मत पेटियां। जैसे आपने देखा होगा कि वो पहले क्या होता था कि मत पेटियां होती थी, यहाँ पर एक छेद होता था, उसके अंदर से पर्ची डाली जाती थी, तो वो बनाने की एक तरीके से वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बांटा गया था। और एक बॉक्स की जो कीमत उस वक्त रखी गई थी चार रुपये से लेकर छः पॉइंट एक दो रुपये तक वहाँ पर बीच में रखी गई थी।
लोकसभा चुनाव के लिए बक्से को चार रंगों में विभाजित किया गया था, जैतून हरा, मैदानी हरा, हल्का हरा, ब्रस्विक हरा। और विधानसभा के जो चुनाव के उम्मीदवारों के लिए वहां पर भी चॉकलेट, महोगनी, सागौन डार्क और टेन के, सागौन डार्क यहाँ पर अलग होगा, सागौन डार्क और टेन और कांस्य के रूप में यहाँ पर अलग अलग रंगों में रखे गए थे। लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन में भारत की जो साक्षरता दर थी वो 18.33% थी और विचार किया गया कि अलग रंग की जो ये आपने मत पेटियां रखी हैं जिनमें प्रत्येक एक उम्मीदवार का प्रतिनिधित्व करती हैं। देखिए अलग अलग रंग की इसलिए रखी गई थी कि यहाँ पर ये इस प्रतिनिधि का रंग, ये उस प्रतिनिधि का रंग हल्का हरा हो गया, इस तरीके से था। लेकिन यह प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाया। लेकिन लास्ट में निर्णय यह लिया गया, लिया गया कि सभी बूथों पर प्रत्येक उम्मीदवार को एक अलग अलग मत पेटी होगी जिस पर उस उम्मीदवार का चुनाव चिन्ह होगा, ताकि इन कोई भी वोट डालने जाए तो वहां पर वो चुनाव चिन्ह दे के उस मत पेटी के अंदर अपना इलेक्शन वो मतलब कि कहेंगे कि बैलेट पेपर उसके अंदर वो डाल सकें। एक यहाँ पर एक और कहानी भी जनरेट हो जाती है। जनरेट इस तरीके से हो जाती है कि कोई भी व्यक्ति जब चुनाव डाल चुनाव के लिए जाता था, चुनाव करने मतलब कि अपना वोट डालने जाता था, तो उसकी उंगली के ऊपर आपने देखा होगा कि हम भी डालते हैं तो हमारी उंगली के ऊपर शाही लगा दी जाती है। तो इसकी भी एक कहानी, वो स्टार्टिंग से ही हमने इलेक्शन में First Election के अंदर इस चीज़ को चुन लिया था, तो इसकी एक अलग कहानी है। मैं कोशिश करूंगा कि ये भी आप लोगों को एक अलग वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊं मैं, ठीक है। अब मतदा मतपत्र यानी जो बैलेट पेपर होता था वो एक रुपए के नोट के आकार में होते थे, गुलाबी रंग के होते थे और उस पर निर्वाचन आयोग अंकित होता था। उन्होंने राज्य को दर्शाने के लिए, भाई ये जो बैलेट पेपर है उस राज्य का है, वो कैसे होता था, जैसे आपने देखा हो कि गाड़ी के ऊपर एच आर लिखा होता तो वो हरियाणा की होती है, आपने देखा हो कि डी एल लिखा हो तो वो दिल्ली की होती है, एम एच लिखा हो तो वो महाराष्ट्र के होते। तो ये लास्ट वाले दो मतलब कि जो स्टार्टिंग के जो दो लेटर थे ये लिखे होते थे। जैसे बिहार के लिए बी आर लिख दिया, असम के लिए ए एस लिख दिया यहाँ पर, तो ये लिखे होते थे। मतपत्रों के ऊपर एक सीरियल नंबर भी होते जो काले रंग के होते थे और राष्ट्रीय शिखा सफेद रंग में छपी होती थी। लोकसभा चुनाव के जो कागजात में जैतूनी हरे रंग की एक मोटी पट्टी होती थी, जैसे आपने नोट के अंदर देखा होता है, वैसी ही राज्य विधानसभा के एक चॉकलेट रंग की पट्टी होती थी। मतदाताओं को मतदान केंद्र पर मतपत्र एकत्र करने थे और उन्हें अपने पसंद के उम्मीदवार के बक्सों में डालना था। बस ऐसे ही इलेक्शन उस वक्त करवाए गए थे। हिमाचल प्रदेश में सबसे पहले इलेक्शन हुए थे। देरी के बाद क्या हुआ, मतदान अंततः दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन में फरवरी उन्नीस सौ बावन के बीच हुआ। हालांकि हिमाचल प्रदेश के जो चीनी और पांगी विधानसभा में वोट अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में डाल ले गए थे। क्यों? क्योंकि वहां पर बर्फ पड़नी थी, बर्फ पड़ने के कारण वो शेष बाहर से काट देती, इससे पहले वहां पर इलेक्शन करवा लिए गए। दस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन को त्रावणकोर कोचीन, वर्तमान में जिसको केरल कहते हैं, के तिरुवेल्ला और त्रिचूर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में मतदान शुरू हुआ था। पहले लोकसभा पहले चुनाव में अठारह लोकसभा उम्मीदवार शामिल थे और 15,361 राज्य विधानसभा उम्मीदवार उसमें शामिल थे। कोट्टायम जो त्रावणकोर कोचीन में है, अलेप्पी त्रावणकोर कोचीन के अंदर, गुड़ीवाड़ा मद्रास में, वहां पर सबसे ज्यादा वोटिंग हमें देखने को मिली थी eighty point, eighty point five percent, thirty, seventy eight point one percent, seventy seven point nine percent respectively. मतलब कि आप इसको समझ लीजिए ये अस्सी प्रतिशत कहाँ हुआ था, ये कोट्टायम में हुआ था। अठहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत कहाँ हुआ था, ये अलेप्पी में हुआ था। सत्तर पॉइंट नौ एक, नौ परसेंट कहाँ हुआ था, ये गुड़ीवाड़ा के अंदर हुआ था। जब 2 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को परिणाम घोषित हुए तो कांग्रेस ने 318 सीटें जीती, सोशलिस्ट पार्टी ने 12 सीटें जीती, के के एमपीपी ने 9 सीटें जीती, सीपीआई ने 8, एचएमएस ने यहाँ पर एचएमएस ने हिंदू महासभा ने 4, बीजेएस जो बाद में बीजेपी बनी थी, और आरआरपी और आरएसपी ने 3-3 सीटें यहाँ पर जीती थी। निर्दलीय ने 37 सीटें जीती थी। अब यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी एक चौंकाने वाली बात आ जाती है, भाई जिनसे उम्मीद थी ये जीतेंगे वो जीते ही जीते, लेकिन कुछ हार भी हमारे सामने ना सामने नजर आई थी। जैसे नेहरू और Syama Prasad Mookerjee जैसे इनसे उम्मीदें थी कि भाई ये जीतेंगे और ऑब्वियसली इन्होंने जीत हासिल भी की थी। लेकिन मुंबई में मोरारजा मोरारजी भाई देसाई और राजस्थान में Jai Narayan Vyas ये हार गए थे। और इनके अलावा जो सबसे बड़ा एक चौंकाने वाला सामने नजर आया था वो था बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जो हार थी, जो बॉम्बे नॉर्थ सेंट्रल सीट पर अपने पूर्व यानी एक एक्स असिस्टेंट सहायक नारायण सादोबा काजरोकल काजरोलकर से लगभग पंद्रह हजार वोटों से वो हार गए। पहली लोकसभा में कई सदस्य निर्वाचन क्षेत्र थे, मतलब इसका मतलब ये हुआ इस लाइन का, पहली लोकसभा में कई सदस्य निर्वाचन क्षेत्र थे, ये इंग्लिश में आपको लोगों को समझ में आएगा। The first Lok Sabha also had multiple member constituencies, मतलब ये आपने देखा होगा कि आज की डेट में एससी एसटी यहाँ पर इनके लिए सीट रिजर्व की जाती थी, यहाँ से सिर्फ या तो एससी निकल कर आएगा या एससी एसटी कम्युनिटी का ही जो उम्मीदवार है वो निकल कर आएगा, जनरल कैटेगरी का यहाँ से नहीं आ सकता। लेकिन वहां पर क्या होता था कि स्टार्टिंग में एससी एसटी का तो आता ही आता था, साथ में जनरल कैटेगरी का भी आता था। तो एक ही निर्वाचन क्षेत्र में हमें एक या दो या तीन तीन उम्मीदवार बाहर निकल के आ रहे थे, जीत कर निकल कर आ रहे थे कि भैया हाँ इन तीनों को वहां पर गिना जा रहा था, काउंट किया जा रहा था कि हाँ तीनों जीत कर आए हैं। तो ये प्रथा जो वो उन्नीस सौ बासठ में खत्म कर दी गई थी। इसके तहत कुछ निर्वाचन क्षेत्रों में दो सदस्य लौटे, जैसे मैंने आपको बताया कभी जनरल या एससी दोनों ही आ गए या तीनों ही आ गए। यहाँ पर सीईसी ने यानी ECI election commission of India ने चौदह पार्टियों को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया, पचास से अधिक पार्टियों को राज्य पार्टी का वहां पर इनको रजिस्टर किया। चुनाव के बाद केवल कांग्रेस, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी जो सोशलिस्ट पार्टी और के एमपीपी में विलय से बनी थी, सीपीआई और बीजेएस यानी बीजेपी अपने आ, के एक तरीके से राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा बरकरार करने में ही बची पाई।
अब यहाँ पर थोड़ा सा हम जान लेते हैं नारायण साधव काजरोलकर, जो एक भारतीय स्वतंत्र कार्यकर्ता थे, गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता थे, जिन्होंने आम चुनाव में भीमराव अंबेडकर जी को हराने वाले पहले व्यक्ति के रूप में इनको जाना जा रहा। जन्म से वो एक मराठी थे। उन्नीस सौ बावन में मुंबई के उत्तर मध्य निर्वाचन क्षेत्र से पहले लोकसभा चुनाव में उन्होंने उनके खिलाफ यानी भीमराव अंबेडकर के खिलाफ ये लड़े थे। और मतलब उन्नीस सौ बावन में ये एक तरीके से उससे पहले क्या करते थे, उनके निजी सहायक यानी एक असिस्टेंट के तौर पे वो काम किया करते थे और उन्होंने पंद्रह हजार से अधिक वोट ज़्यादा लेकर या उनसे अधिक वोटों से भीमराव बाबा साहब अंबेडकर को उस वक्त हराया था। उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में दूसरी बार उसी निर्वाचन क्षेत्र से ये दोबारा चुने गए थे। अब यहाँ पर आप सोचेंगे कि उन्नीस सौ बावन में जब ये हार गए भीमराव अंबेडकर जी तो इनका क्या हुआ? देखिए ये फिर से बाई इलेक्शन में खड़े हुए थे, लेकिन बाई इलेक्शन में ये थर्ड पोजीशन पे आए थे। राज्यसभा का इनको सदस्य बना दिया गया था, नॉमिनेटेड वहाँ पर सदस्य बाबा साहब को बनाया गया था। अब थोड़ा सा हम इनके बारे में और जानें कि नारायण जो एक खुद एससी कम्युनिटी से आते थे, उन्नीस सौ तिरपन में वो पिछड़ा वर्ग आयोग के सदस्य थे जो अनुसूचित जाति समुदायों का प्रतिनिधित्व करते थे। वे पिछड़ा वर्ग के लोगों के संगठन दलित वर्ग संघ के सभी सदस्य थे। जब उन्होंने 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन को जगजीवन राम की जन्मदिन जन्मदिन बनाने का फैसला किया था तो उन्होंने समिति के सचिव के रूप में कार्य किया। भारत सरकार ने उनको यहाँ पर देखिए, the government of India awarded him the third highest civilian honour of the Padma Bhushan in 1970 for his contribution to society. मतलब कि भारत सरकार ने उनको हमारे देश का जो तीसरा सबसे बड़ा सर्वोच्च सम्मान है पद्म भूषण से सम्मानित किया था 1970 के अंदर। काजरोलकर ने अंबेडकर की आलोचना करते हुए कहा था कि वे इतने ज़्यादा पक्षपाती हैं कि वो धन को चंबर और मंग जैसे अन्य लोगों के बीच में समान रूप से विभाजित करने की बजाय अपनी जाति यानी महार पर ही खर्च करते हैं। ये बात उन्होंने बोली थी। अब आ जाते हैं चुनाव एक अल्लोखनीय सफलता, मतलब उस वक्त हमने रिमार्केबल सक्सेस जो हासिल की थी। मानव इतिहास में लोकतंत्र की सबसे बड़ा प्रयोग था, एक्सपेरिमेंट था, जैसा कि Chief Election Commissioner Sen ने चुनावों का वर्णन किया, एक शानदार सफलता के रूप में समाप्त हुआ, जिसे कई लोगों के संदेह जो दूर हो गए थे। यहाँ तक कि कहीं-कहीं पर नेहरू जी जो थे उनको भी संदेह था कि क्या हमारे देश में सही से इलेक्शन हो पाएंगे, क्या हम इलेक्शन करवा पाएंगे, लोग इलेक्शन कर भी पाएंगे या नहीं। ये सारे जो उस वक्त जो भी डाउट थे वो सब दूर हो गए थे, क्योंकि जब देश आज़ाद हुआ था बहुत बहुत लोगों ने ये भी कल्पना की थी ये देश काफ़ी दिन तक नहीं चल पाएगा, इसके काफ़ी ज़्यादा टुकड़े होंगे, ये बात बोली भी गई थी उस वक्त। लेकिन बावजूद इनके हमारे देश ने जिस तरीके से उन्नीस सौ इक्यावन में बावन में जो फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन करवाए, बहुत बढ़िया एक रिमार्केबल सक्सेस हमें वहाँ पर हासिल हुई थी। चुनाव के बाद नेहरू ने कहा, तथाकथित अशिक्षित मतदाता के प्रति मेरा सम्मान बढ़ गया है। भारत में वयस्क मताधिकार के बारे में मेरे मन में जो भी संदेह थे वे पूर्ण रूप से दूर हो गए हैं। ये बात उन्होंने कहाँ पर लिखी हुई है, जो गुहा की जो एक किताब है इंडिया आफ्टर गांधी, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। सीईसी सैन का प्रारंभिक संदेह भी दूर हो गया। पहले आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन पर चुनाव आयोग की रिपोर्ट में सैन के हवाले में कहा गया, वयस्क मताधिकार एक उल्लेखनीय सफलता थी। यह राजनीतिक शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए अपने आप में एक शक्तिशाली कारक साबित हुआ, बिना किसी राजनीतिक अनुभव के। ये काफ़ी एक इम्पोर्टेंट बात है कि हमने आज तक कभी इलेक्शन नहीं करवाए थे। कैसे इलेक्शन होंगे, लोगों को कैसे मतलब वहाँ पर बताया जाएगा कि इलेक्शन होने वाले हैं, आप यहाँ पर आइए, आपका नाम यहाँ पर आप लिखा होगा। तो सोचिए कैसे वो सूची तैयार करना कितना बड़ा टास्क रहा है और ये सब चीज़ें हो जाती हैं। ये था हमारे देश में फर्स्ट लोकसभा चुनाव। ये फर्स्ट लोकसभा उन्नीस सौ इक्यावन बावन में होने के बाद फिर आते हैं हमारे सामने सेकंड लोकसभा चुनाव, जो डेफिनेटली हम आने वाली वीडियो के अंदर उसको डिस्कस करेंगे। बट वो उसके ये डिपेंड करता है कि ये इस वीडियो का रिस्पॉन्स किया जाता है। आप लोगों को इंटरेस्ट लगी है तो डेफिनेटली सेकंड लोकसभा और थर्ड लोकसभा चुनाव के बारे में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। क्योंकि होता है ना कि हम कहते हैं कि अरे यार ये तो पहली बार में सक्सेस हो गया, फर्स्ट टाइम में सक्सेस हो गया, शायद इसका लक काम कर गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं था। हमारे देश में सेकंड टाइम जब लोकसभा इलेक्शन हुए तो उसको और अच्छे से करवाया गया। जो कमियां हमारे सामने फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन में रह गई थी उन कमियों को सेकंड लोकसभा इलेक्शन में करवाया गया, पूरा करवाया गया। थर्ड इलेक्शन के अंदर तो हमने बहुत ज़्यादा सुधार कर लिए थे। ये सब चीज़ें हम आने वाली वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स इस वीडियो पे कैसा रहा उन चीज़ों के ऊपर ये सब चीज़ें निर्भर करती हैं। खैर वीडियो में बस इतना ही था। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। खैर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो ये मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक करके, कमेंट करके अपने विचार यहाँ पर रख सकते हैं कि भाई आपको पसंद आई है, आपको और इसके ऊपर टॉपिक चाहिए तो डेफिनेटली हम उस वीडियो को करेंगे। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.